देश के रेल मंत्री अश्विनी वैश्णव ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर जो वीडियो शेयर किया है यह आपको भी देखना चाहिए हैरान मत हो यह यह तस्वीर हिंदुस्तान से ही है यह भारतिय रेल का न्यू एज पॉड रिटाइरिंग रूम है और इसका आनंद आप भी ले सकते हैं रेलवे ने मुंबई सेंट्रल रेलवे स्टेशन पर अपना पहला पॉड कॉंसेप्ट रेटाइरिंग रूम लॉंच किया है जिसकी कुछ हैरान करने वाली जल्किया खुद रेल मंत्री ने शेयर की है अब समझे कि पॉड रेटाइरिंग रूम क्या होता है दरसल बहुत से लोग रेल द्वारा किसी बिजनेस यात्रा या जरूरी काम से दूसरे शेहर जाती है तो उन्हें कुछ वक्त के लिए महंगे होटल लेने पड़ते हैं स्टेशन के पास होटल ढूनना और अच्छा होटल ढूनना एक चैलेंज रहता है ऐसे में आप रेलवे के ही आलिशान पाउड होटल अपने शौर्ट स्टे के लिए बुक कर सकते हैं इन पाउड में आपको सभी फाइव स्टार्स सुविधाय मिल जाएंगी जबकि किराया दूसरी जगाओं के तुलना में बेहत कम होगा यात्रा के दौरान अगर आपको ट्रेन चेंज करनी है या फिर आप धकान महसूस कर रही है तो इन में आप 12 से 24 घंटे तक के लिए ठहर सकते हैं ये पाउड दो तरह के हैं क्लासिक और प्राइवेट यहां रुखने का किराया सिर्फ 999 रुपे से लेकर 1999 रुपे तक ही होगा वही प्राइवेट पॉट का किराया 1249 रुपे से लेकर 2499 रुपे तक होगा ये रूम एक कमपार्टमेंट की तरह हैं जिन में छोटे-छोटे बेड लगाए गए हैं यहां मिलने वाली सुविधाओं में शुमार हैं फ्री वाइफाई, साफ सुत्रा वाश रूम, लगेज रूम, शौवर रूम, कॉमन एरिया, टेलिविजन और चार्जिंग पॉइंट, पढ़ने के लिए रीडिंग लाइप, महिलाओं और दिव्यांगों के लिए रेलवे ने स्पेशल पॉट तयाग किये हैं, फिलहाल ये सुविधा मुंबई सेंटरल रेलवे स्टेशन पर उपलब्ध है, जिसे जल्द ही पूरे देश में शुरू किया जाएगा 2014 के बाद से भारतिय रेल ने जो ट्रांस्फॉर्मेशन किया है, उसकी दुनिया तारीफ कर रही है चाहे बुलेट ट्रेन का निर्माण हो, दुनिया का सबसे उचा आर्क रेलवे ब्रिज हो, विस्टाडोम कोच हो, बंदे भारत जैसी ट्रेने हो, वर्ल्ड क्लास रेलवे स्टेशन्स हो, स्पेशल फ्रेट कॉरिडोर हो, सिगनल फ्री होते ट्रैक हो, तेज गती से होता व